हेलो गाइस, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग क्या देखेंगे, साइमन कमीशन। हम लोग की history की जो क्लास चल रही थी उसमें आज हम लोग क्या देखेंगे, साइमन कमीशन को पूरा कवर करेंगे। मैंने यहाँ तक आप लोगों को करवा दिया था, H R A, H S R A, सब सारी चीज़ें मैं दो हज़ार उन्नीस सौ उन्नीस से स्टार्ट किया था, हम लोग दो हज़ार सत्ताईस तक आज, आज साइमन कमीशन से आगे बढ़ेंगे। ठीक है, चलिए साइमन कमीशन वाइसराय, वाइसराय कौन था? जब साइमन कमीशन 1928 में आया, 1927 में क्या हुआ, बन के तैयार हुआ। ठीक है, 1927 में बन के तैयार हुआ, 1928 में इंडिया आ जाता है। ठीक, क्या आ जाता है, इंडिया आ जाता है। बस ध्यान से आप लोग सुनते रहिए, सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, आप अगर शॉर्ट स्क्रीन लेना चाहते हैं तो ले लीजिए। ठीक, मैं सुना रहा हूँ जिस तरह सुनते रहिए कहानी की तरह से। उन्नीस सौ अट्ठाईस में, उन्नीस सौ सत्ताईस में साइमन कमीशन बनता है, उन्नीस सौ अट्ठाईस में क्या करता है, इंडिया में चला जाता है। उस तरह उस समय जो इंडिया में वायसराय कौन था, तो इरविन था। कौन था? इरविन था। ठीक, कौन था? इरविन था। ठीक है, याद रखिए कौन था, इरविन था, याद रहेगा ना। क्यों आया था ये? भारत शासन अधिनियम 2019 में मोंटेगू चेम्सफोर्ड के सुधार में जो उसमें कमियां रह गई थी उसके सुधार के लिए आया था। ठीक है, जांच क्या थी, 10 वर्ष बाद समीक्षा, हमेशा जो है ये जो होती है 10 वर्ष के बाद क्या इसकी समीक्षा के लिए कमीशन लेकर आएंगे, ये तय था, हमेशा आता है। ठीक, तो दो हज़ार उनतीस में ब्रिटेन में आम चुनाव होता है, दो वर्ष पहले क्या होता है, गठित कर दिया जाता है। और आठ अगस्त उन्नीस, आठ नवंबर दो उन्नीस सौ सत्ताईस को इसमें कितने सदस्य रहते हैं, सात सदस्य रहते हैं, और सभी के सभी क्या रहते हैं, अंग्रेज रहते हैं। तो मैंने क्या बताया, फिर से मैं बता, आप लोग दिमाग में बस फिट कर लीजिएगा। साइमन कमीशन आठ नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस सत्ताईस को बन के तैयार हुआ, उन्नीस सौ अट्ठाईस को इंडिया में आ जाता है। ठीक है, इसमें कितने सदस्य रहते हैं, सात सदस्य रहते हैं, सभी के सभी क्या रहते हैं, अंग्रेज रहते हैं, इसलिए इसका क्या होता है, विरोध होता है। और क्या होता है, या किसकी जांच के लिए आया था, जो भारत शासन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस था उसकी जांच के लिए आया था, जो उसमें कमी रह गई तो उसके सुधार के लिए आया था। ठीक है, और इसका जो वायसराय उस समय कौन था, तो इरविन था। बस इतना याद रख लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आपके यहाँ से जो भी क्वेश्चन आएंगे बन जाएंगे। ठीक है, कुल सदस्य देखिए सात थे, देख लेते हैं इसमें कौन कौन से थे। अध्यक्ष साइम, जॉन साइमन था, ठीक है, बाथम था, ईस्टर्न कोरोना था, लैन फैक्स था, कैडेन था, एटली था, बार्नॉट हार्टसोन था। ये सभी सात सदस्य क्या थे, यूरोपीय थे। ठीक है, उन्नीस सौ सत्ताईस में कांग्रेस के मद्रास वाले अधिवेशन में साइमन कमीशन का विरोध प्रस्ताव पारित हो जाता है। उन्नीस सौ सत्ताईस का जो कांग्रेस का अधिवेशन होता मद्रास में जो होता उसमें विरोध होता। तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन बम्बई में क्या होता है, इसका भरपूर विरोध होता है। ठीक है, गो बैक के क्या लगते हैं, नारे लगते हैं, नारे लगते हैं। साइमन कमीशन गो बैक के क्या लग जाते हैं, नारे लगते हैं। ठीक है, बहुत बेहतरीन है Morden History, आप लोगों को हंड्रेड परसेंट यहाँ से पाँच नंबर कोई नहीं रोक पाएगा। ठीक है, दिल्ली में क्या होता है, Simon commission go back, Simon वापस जाओ, काले झंडे दिखाए जाते हैं। ठीक है, इसके बाद क्या होता है, लाहौर में क्या होता है, लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय के इसी का विरोध करते हुए इनके ऊपर क्या लगती है, लाठीचार्ज कर दी जाती है। ठीक है, और इनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है उन्नीस सौ अट्ठाईस में। इनकी, इन्होंने क्या कहा, मेरे सिर पर पड़ी एक एक लाठी अंग्रेज के ताबूत के कील सिद्ध होगी, ठीक है, क्या होगी? सिद्ध होगी, ठीक। इन्होंने यह वाक्य दिया था, ये भी पूछ देता है कि यह किसका वाक्य था, तो ये लाला लाजपत राय का। लाला लाजपत राय की वहीं पे क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। फिर क्या होता है, लखनऊ में पंडित गोविंद पंत और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसका क्या किया था? विरोध किया था, ठीक। आगे देख लीजिए, नोट कुछ पॉइंट है। देखिए डॉक्टर अंबेडकर साहब ने साइमन कमीशन का विरोध, पूछ देता है कौन विरोध नहीं किया था, तो साइमन कमीशन का विरोध भीमराव अंबेडकर साहब ने नहीं किया था, याद रखिएगा। कौन जो है साइमन कमीशन का विरोध नहीं किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने इसका विरोध नहीं किया था, याद रखेंगे। कौन नहीं किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। साइमन कमीशन 1928-29 में दो बार भारत आया था। कितनी बार आया था? दो बार, एक बार 28 में आया था, एक बार 29 में आया था। 27 मई उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तीस को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत किया, ठीक है, 27 मई 1930 को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत किया। देखिए क्या है, प्रांतों से द्वैध शासन समाप्त करना था, इसका उद्देश्य क्या था? भारत में उत्तरदायी शासन की व्यवस्था करना था, संघीय संविधान का गठन करना था, केंद्र में भारतीयों को कोई उत्तरदायित्व तो नहीं दिया जाएगा। ये सबसे बड़ा, यहीं से विरोध होने लगा, ठीक है, केंद्र में भारतीयों को कोई उत्तरदायित्व नहीं दिया जाएगा, ठीक है, और द्वैध शासन समाप्त करने की बात करता है केंद्र प्रांत में, ठीक है। देखिए कितना बेवफा था ये आपका साइमन कमीशन, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट देखिए, शिव स्वामी अय्यर, साइमन कमीशन एक रद्दी टोकरी है, यह वाक्य था शिव स्वामी अय्यर का। साइमन कमीशन एक रद्दी क्या है, टोकरी है, यह शिव स्वामी अय्यर का। अब नेहरू रिपोर्ट देख लेते हैं। 1928 में एक नेहरू रिपोर्ट आई थी, मोतीलाल नेहरू द्वारा यह रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी। उस समय सचिव कौन था? लॉर्ड बैक हेड था, ठीक है। उन्नीस सौ अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को दिल्ली में सर्वदलीय सम्मेलन में 29 संस्थानों, संस्थाओं ने क्या किया, पार्टिसिपेट किया। कांग्रेस एक ऐसे संविधान का निर्माण की करेगा जो सभी को क्या होगा, स्वीकार होगा। कांग्रेस एक ऐसे संविधान का निर्माण करेगा जो सबको क्या होगा, स्वीकार होगा, ठीक है। 1927 में जो नेहरू रिपोर्ट में यह बात कही गई थी, ठीक है। और आइए, नेहरू जो नेहरू रिपोर्ट आई थी इसकी अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू ने, ठीक है, 9 सदस्यीय समिति का क्या किया गया था, गठन किया गया था। अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू, अली इमाम, शोएब कुरैशी, एम ए अड़े, ठीक है, और एम, एम आर जयशंकर, मंगल सिंह, तेज बहादुर सप्रू जी भी थे। नेहरू रिपोर्ट में, नेहरू रिपोर्ट में क्या था, सर्वप्रथम क्या था, मौलिक अधिकारों की पर चर्चा की गई थी। किस पे? मौलिक अधिकारों पर भी चर्चा की गई थी, ठीक है। मोतीलाल नेहरू के अतिरिक्त N M Joshi, G P Pradhan और सुभाष चंद्र बोस भी इसमें मेन थे, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट की निंदा सुभाष चंद्र बोस ने, जवाहरलाल नेहरू ने और सत्य भक्त ने किया था, ठीक है, सत्य भक्त ने किया था। कौन इसकी निंदा किसने किया था? उनके खुद ही पुत्र मोतीलाल नेहरू के पुत्र जो थे जवाहरलाल नेहरू ने इसकी क्या किया था, निंदा किया था। सुभाष चंद्र बोस और मोतीलाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट की क्या किए थे, निंदा भी किए थे। ये सारी चीज़ें एक एक पॉइंट, ये सारी चीज़ें कोई बताता नहीं है, ठीक है।
इधर नहीं कुछ है क्या इस वाले पेज पे, एक मिनट, हाँ ये तो हो गया ना, चलिए आगे आ जाइए, ठीक है। देखते हैं जिन्ना ने, इसी समय जिन्ना क्या करते हैं, चौदह सूत्री मांग किसने किया था, तो जिन्ना ने किया था, याद रखिएगा। महात्मा गांधी की मांग कितनी थी, ग्यारह सूत्री थी, ये भी याद रख लीजिएगा। जिन्ना की चौदह सूत्री, महात्मा गांधी की ग्यारह सूत्री मांग थी, ठीक है, याद रखिएगा। छोटा सा पॉइंट था, मैं सोचता हूँ एक एक चीज़ जो आपके क्वेश्चन में पूछेगा, क्वेश्चन टाइप की तरह मैं सारी चीज़ें बताता चलूँ, ठीक है। लाहौर अधिवेशन देखिए इसी समय हुआ था, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ तीस से अट्ठाईस से उनतीस तक बहुत महत्वपूर्ण ये पीरियड था, ठीक है। तो अध्यक्ष कौन थे, जवाहरलाल नेहरू थे। जब लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस वाला जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे। गांधी जी की इसी समय ग्यारह सूत्री मांग इकतीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को क्या थी, बंग यंग इंडिया, ठीक है, इनकी पत्रिका यंग इंडिया, ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी की ग्यारह सूत्री मांग को नहीं दिखाया, ठीक है, कोई रुचि नहीं दिखाई, ठीक है। चौदह फरवरी उन्नीस सौ तीस को क्या होता है, साबरमती आश्रम से कांग्रेस की क्या होती है, बैठक होती है और सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट करने की बात होती है, ठीक है। और जो नेहरू रिपोर्ट थी इसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई। भारतीय स्वतंत्रता दिवस छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को मनाया जाएगा, पहली बार मनाया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को। रावी नदी के तट पर भारत का तिरंगा झंडा फहराया गया, भारत का पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। तो पूछेगा भारत का पहला स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को रावी नदी के तट पर भारत का पहला झंडा क्या किया गया था, फहराया गया था। इसी समय पूर्ण स्वराज की मांग भी की गई थी। तो जब चौदह फरवरी उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम में कांग्रेस की बैठक होती है और सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट करने की बात पर चर्चा होती है, तो आगे क्या होता है आइए देखते हैं, ठीक है। तो आगे होता है दांडी मार्च यात्रा, ठीक है। दांडी मार्च यात्रा बहुत इंपॉर्टेंट है। दांडी मार्च यात्रा गांधी जी द्वारा स्टार्ट किया जाता है, ठीक है। नमक कर के विरोध में स्टार्ट होता है, प्रारंभ होता है बारह मार्च उन्नीस सौ तीस, डेट याद रहना चाहिए, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम से स्टार्ट होता है, ये भी याद रहना चाहिए, ठीक है। और इसमें महात्मा गांधी के साथ कितने अनुयायी थे, अठहत्तर अनुयायियों ने, ठीक है, कितने, चौबीस मील, दो सौ इकतालीस मील पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस को दांडी पहुंच जाते हैं और छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को नमक बना करके नमक कानून क्या कर देते हैं, तोड़ देते हैं। याद रखिएगा बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को स्टार्ट करते हैं, साबरमती आश्रम से स्टार्ट करते हैं, अठहत्तर अनुयायियों के साथ दो सौ इकतालीस मील की यात्रा को पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस को दांडी पहुंच जाते हैं और छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को नमक बना करके कानून को क्या करते हैं, तोड़ देते हैं। याद रहेगा छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को सविनय अवज्ञा आंदोलन अहिंसा अहिंसात्मक रूप से क्या होता है, स्टार्ट कर दिया जाता है। उत्तर पश्चिमी प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खान, उत्तर पश्चिमी जो प्रांत होता है वहाँ पे खान अब्दुल गफ्फार खान जी क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। इनको सीमांत गांधी कहा जाता है, इनका खुदाई खिदमतगार, ईश्वर का सेवक इन्हें कहा जाता है, ठीक है। और फुजू ए अफगान, बहादुर शाह, लाल कुर्ती आंदोलन भी इनके द्वारा ही स्टार्ट किया जाता है, ठीक है। सीमांत गांधी ने पश्तो भाषा में क्या पाख्तून नामक पत्रिका निकाली थी। क्या सीमांत गांधी जो खान अब्दुल गफ्फार थे, इन्होंने क्या पाक पाश्तो भाषा में फाख्तून नामक पत्रिका उत्तर पश्चिमी प्रांत में इन्होंने क्या किया था, स्टार्ट किया था। देख लीजिएगा मैप में छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को नमक बना कानून तोड़ दिया था। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। आगे आ जाइए, ठीक है। असहयोग पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नागाओं द्वारा, ठीक है, नागाओं और खदुनाथ के नेतृत्व में क्या है में कर बंदी आंदोलन, जियाल रंग आंदोलन, ठीक है, जियाल रंग आंदोलन भी स्टार्ट किया गया जो पूर्वोत्तर राज्य थे वहाँ पे। जवाहरलाल नेहरू की उपाधि, जवाहरलाल नेहरू को उपाधि रानी की, ठीक है, गिरफ्तार गिरफ गिरफ्तार फांसी बहन कोंडे मोंटेकू के नेतृत्व में, ठीक है, ठीक, इन्हें ब्रिटिश सरकार द्वारा आजीवन कारावास की सजा दे दी गई। किसको? खदुनाथ को, ठीक है, खदुनाथ को जो हो आजीवन इनकी बहन और मोंटेगू के नेतृत्व में जो हो रहा था इनको आजीवन क्या सजा दे दी गई, ठीक। चलते हैं आगे, आगे देख लेते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट देखिए, थोड़ा से ब्लर टाइप में हो गया है, ठीक है, अगली बार ऐसा नहीं रहेगा, ठीक। धरसना बम्बई, धरसना बम्बई में सरोजिनी नायडू द्वारा स्टार्ट किया गया था। नमक निर्माणशाला पर धावा बोलना, चार मई उन्नीस सौ तीस को महात्मा गांधी क्या हो जाते हैं, गिरफ्तार हो जाते हैं। चार मई उन्नीस सौ तीस गिरफ्तार फिर कर लिया जाता है। महात्मा गांधी के पुत्र मणिलाल, ठीक है, लाठी चार्ज होती है इनके ऊपर। अमेरिका पत, इस समय जो अमेरिकी पत्रकार था बहुत पूछता, जो जब ये एक कानून चल रहा था नमक वाला, दांडी मार्च यात्रा वाला जो है सबिना, उस समय कौन पत्रकार कौन था, तो वेब मिलर था, याद रखिएगा। अब तक मैंने अपनी आंखों से इतना भीषण क्या है दुर्व्यवहार नहीं देखा, ठीक है, दुर्व्यवहार नहीं देखा। महात्मा गांधी के अतिरिक्त नब्बे हजार सत्याग्रही क्या किए गए, गिरफ्तार किए गए, नब्बे हजार सोच लीजिए। गोलमेज सम्मेलन अब देखते हैं, गोलमेज सम्मेलन, ठीक है, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, आरटीसी का मतलब होता है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। पहला 1930 में, दूसरा 1931 में, तीसरा 1932 में। कांग्रेस ने भाग लिया, पहले में भाग नहीं लिया, कांग्रेस ने भाग लिया, नेतृत्व तो महात्मा गांधी जी ने किया, इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया, कांग्रेस ने दो में भाग नहीं लिया, एक में सिर्फ भाग लिया। तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले व्यक्ति का नाम क्या था, बी आर अंबेडकर। क्या था, B R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar साहब, ठीक है, जो पहले हमारे क्या थे, कानून मंत्री भी थे, ठीक। प्रधानमंत्री उस समय जब प्रधानमंत्री कौन था, रैमजे मैकडोनाल्ड। कौन था, रैमजे मैकडोनाल्ड थे। वायसराय कौन था उसमें, इरविन था प्रथम वाले के समय, ठीक है। और डॉक्टर अंबेडकर साहब ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में क्या किया था, सम्मिलित हुए थे, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, ये सारी चीज़ें दलित वर्ग से क्या हुए थे, सम्मिलित हुए थे। नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं, आगे आ जाइए, बताइए प्रथम गोल सम्मेलन के बारे में देखिए क्या है।
प्रथम मेज गोल मेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 19 नवंबर 1931 तक चला था, ठीक है। 19 जनवरी 1931 तक चला था। आयोजन लंदन में हुआ था, जेंट सेम्स पैलेस में हुआ था। उद्घाटन जॉर्ज पंचम ने किया था। पीएम कौन था वहाँ का उसमें? मैकडोनाल्ड था, ठीक है। कुल सदस्य नवासी थे, ठीक। इसमें से कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था, ये याद रखिएगा, ठीक। गोलमेज सम्मेलन का आयोजन साइमन कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर किया गया था। हिंदू महासभा के बारे में देखिए, M R Jaishankar, P N Moonje, ठीक है। दलित वर्ग से अंबेडकर साहब ने भाग लिया था, ठीक है। मुस्लिम वर्ग से मोहम्मद अली जिन्ना ने, ठीक है। प्रत्यक्ष निर्वाचन क्षेत्र से फजल उल हक और आगा खां और मोहम्मद सारका, ठीक है, सारफा जी, ठीक। सिखों की तरफ से सरदार संपूर्ण सिंह ने भाग लिया था। एंग्लो इंडियन के केटी पाल ने, एंग्लो इंडियन से केटी पाल ने, एंग्लो इंडियन से केटी पाल, सिखों के सरदार संपूर्ण सिंह, आगा खां, मोहम्मद सर सर्राफ या फिर आगा खां, फिर फजल उल हक जो है अप्रत्यक्ष निर्वाचन क्षेत्र से, अब मुस्लिम मुस्लिम की तरफ से मोहम्मद अली जिन्ना और दलित वर्ग की तरफ से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक, हिंद। चलिए अब आगे है, 26 जनवरी 1931 को महात्मा गांधी जेल से रिहा होते हैं और तेग बहादुर सप्रू एम आर जयशंकर दिल्ली में 5 मार्च 1931 गांधी इरविन क्या होता है, समझौता हो जाता है, ठीक है। इन लोगों के सहयोग से, इन दोनों लोगों के सहयोग से क्या होता है, क्या होता है, गांधी इरविन समझौता होता है 1931 में। फिर क्या होता है, दिल्ली में क्या होती है, दिल्ली पैक्ट आता है। गांधी इरविन समझौते को हम लोग दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जानते हैं। मार्च 1931 में कांग्रेस का क्या होता है, विशेष अधिवेशन होता है। अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल रहते हैं। इस अधिवेशन में गांधी इरविन समझौते को क्या कर लिया जाता है, स्वीकार कर लिया जाता है और महात्मा गांधी मर सकते हैं लेकिन गांधीवाद नहीं। महात्मा गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं। एक इसमें कौन कहा था, महात्मा गांधी, क्योंकि इनका बहुत विरोध होता है उस समय जो, ठीक है। चलिए, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हमारे सात सितंबर से हमारी स्टार्ट हो जाती है 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक आती है, लंदन में होती है। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था इसमें जो है, मतलब सेकंड गोलमेज सम्मेलन में। और किस जहाज़ से गए थे, एस एस राजपुताना जहाज़ से गए थे, एस एस राजपुताना से, और किंग्सले हॉल में ठहरे थे, ठीक है, किंग्सले हॉल में ठहरे थे। इकतीस सदस्यों ने इसमें क्या किया था, पार्टिसिपेट किया था। इनके साथ कौन कौन गए थे, मदन मोहन मालवीय गए थे राष्ट्रवादी दल से, ठीक है। सरोजनी नायडू, एनी बेसेंट स्वयं के खर्च पर लंदन पहुंची थी, सरोजनी नायडू और एनी बेसेंट। 28 दिसंबर 1931 में महात्मा गांधी क्या करते हैं, वापस आते हैं। विंस्टन चर्चिल महात्मा गांधी को अर्धनंगा अर्धनग्न फकीर भी कहा था। विंस्टन चर्चिल ने महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर भी कहा था। आ जाइए आगे चलते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास हम लोग की यहीं पे क्या होती है, फिनिश होती है। बाकी जो बचे हुए हैं, जो भी चीज़ें हैं, हम सब आपको करवा देंगे, ठीक है, फटाफट। तो आप लोग वीडियो को क्या कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्त मित्र। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ जरूर शेयर करिएगा, ठीक। आज के लिए इंडियन तो Morden History खत्म होने वाली एक, एक से दो क्लास और पूरी खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर Revision. जय हिंद, जय भारत। आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा और कमेंट में बताइएगा आपका सेंटर कहाँ गया। थोड़ी देख रहा हूँ काफ़ी डिस्टेंस पे भेजा है, आजमगढ़ वालों का सहारनपुर भेज दिया है, बताइए इतनी दूर 400-500 किलोमीटर कैसे बच्चा जाएगा जो है, ये तो गलत बात है ना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।